Hi, this is nhgreene from Green English. अक्सर मेरे दोस्त और मेरे स्टूडेंट्स ये मुझसे क्वेश्चन करते हैं कि ग्रामर की किताब में कौन सी किताब पढ़ी जाए और कैसे हम ग्रामर की किताब को पढ़ें। तो आज की वीडियो जो है हमारे इस टॉपिक पर रहेगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। ग्रामर की किताब चयन करने से पहले हमें तीन बातों को ध्यान में रखना पड़ेगा। पहली चीज, बुक जो हमारे लेवल की हो। कहने का मतलब यह है कि हमारा एम जो है कभी-कभी बहुत बड़ा भी हो सकता है, लेकिन हमारा लेवल जो है कम हो सकता है। जैसे किसी कंपटीशन लेवल की हम तैयारी करना चाहते हैं जिसमें इंग्लिश पूछा जाता हो, लेकिन हमारा लेवल जो है उस कंपटीशन लेवल के इंग्लिश के बराबर नहीं हो, तो हम जो है अपने लेवल के हिसाब से किताब का चयन करेंगे। दूसरी चीज़, बुक जब हम चयन करेंगे तो वो कंप्रिहेंसिव लैंग्वेज में हो, जैस और सबसे बेहतर कंप्रिहेंसिव लैंग्वेज मदर टंग होता है। अगर आप इंग्लिश में ग्रामर को पढ़ने में कंफर्टेबल फील करते हैं तो आप इंग्लिश में लें, लेकिन आप अगर हिंदी में लेते हैं, ज़्यादा समझ लेते हैं तो हिंदी में लेना ज़्यादा बेहतर है। ये हमें नहीं सोचना चाहिए कि इंग्लिश ग्रामर को हम इंग्लिश में ही सीखें, वो इंग्लिश ऑटोमेटिक आपको बाद में आ जाएगी। और तीसरी चीज़, जो किताब हम लें, चयन करें शुरू में, वह किताब हमारी ज़्यादा थिक ना हो, ज़्यादा मोटी ना हो, किताब बिल्कुल पतली होनी चाहिए ताकि किताब को हम शुरू से अंत कर सकें। कभी-कभी, अ, लोग ये भी सलाह देते हैं कि किताब जो है आप ये किताब ले लें, वो किताब ले लें, और वो किताबें काफ़ी मोटी होती हैं जिसमें आप सिर्फ एक चैप्टर दो चैप्टर पढ़ने के बाद उब जाते हैं। आप सिर्फ, अ, नाउन प्रोनाउन तक मुश्किल से जाते हैं और बिल्कुल उब जाते हैं, आप आगे पढ़ना नहीं चाहते। तो उस कंडीशन में जो है बेहतर ये होगा कि आप अपनी शुरुआत या तो बेसिक लेवल या जूनियर लेवल से आप करें। तो इसके लिए कुछ किताबों को मैं बता दूं किस तरह की किताब आप ले सकते हैं। जिसे मैंने, अ, चार किताब जो है मेरे पास अभी जूनियर लेवल की है, तो मैं उन चार किताब के बारे में आपको बताता हूं। सबसे पहली किताब जो है वह the challenge of junior English grammar. यह बुक जो है डी झा की है और ये काफ़ी अच्छी किताब है और पतली किताब है। यह किताब सिर्फ करीबन 200 पेज की है। इसे पढ़ने में ज़्यादा समय भी न, नहीं लगेगा और आप इसे जल्द से जल्द ख़त्म करेंगे और करीबन इसमें सारा चैप्टर भी आपको मिलेगा। दूसरे नंबर पे जो मेरे पास किताब है वह है जूनियर इंग्लिश ग्रामर, ये लूसेंट की है। इस ग्रामर की एक खासियत यह है कि इसमें डेफिनेशन जो है इंग्लिश में भी है और हिंदी में भी है, तो आप यहाँ से इसे सीख सकते हैं। प्लस इसमें कलर भी आपको मिलेगा, कलर, आ, भी किया गया है ताकि देखने में ये बिल्कुल आसान लगे और इंटरेस्टिंग भी लगे।
तीसरी जो किताब है मेरे पास वो है परफेक्ट इंग्लिश ग्रामर। ये काफ़ी अच्छी किताब है। इस किताब की एक सबसे बड़ी खासियत यह है कि इस किताब में जैसे कुछ वर्ड्स के बहुत, जैसे नाउन आपने पढ़ा तो कुछ ऐसे नाउन जिसमें आप कंफ्यूज हो सकते हैं उसका एक पूरी तरह से डिटेल्स भी दिया हुआ है। जैसे हम ले लें मिट्टी की इंग्लिश को ले लें तो मिट्टी की इंग्लिश अर्थ भी है, सॉइल भी है, मड भी है, क्ले भी है। तो अर्थ वैसी मिट्टी जनरल मिट्टी को कहेंगे, सॉइल जिस पे हम खेती करते हैं, और मड जो है वो कीचड़ हो गया, और क्ले वैसी मिट्टी जो गूंथी हुई है जो कुम्हार इस्तेमाल करते हैं। तो इसमें ये सारी डिटेल्स जो है आपको मिलेगी। और लास्ट में जो सबसे अच्छी जो बुक मुझे लगी वो है OXFORD JUNIOR ENGLISH GRAMMAR। ये इस बुक की एक खासियत सबसे बड़ी यह है कि यह बुक बिल्कुल कॉम्प्रिहेंसिव वे में लिखी हुई है और करीबन इसमें सारे टॉपिक को कवर किया गया है। और इस बुक में इंग्लिश में भी डेफिनेशन दिया गया और हिंदी में भी दिया गया है और इसे आपको समझने में बिल्कुल आसानी रहेगी। इस किताब को आप जो है आराम से बहुत कम समय में ख़त्म कर लेंगे। फिर आप अपने एम के हिसाब से किताबों का चयन करें। तो किताब लेने में आप ज़रूर ध्यान रखें और सबसे पहले पतली किताब से शुरू करें ताकि उस किताब को ख़त्म कर लें, आप उबे नहीं। तो बेहतर यही होगा कि आप इनमें से जो भी किताब, अगर आपके पास ये किताब आपको नहीं मिल पा रही हो तो आप कोई भी जूनियर लेवल की किताब से आप शुरू कर सकते हैं। अगर if you are comfortable in English then you take English book, that will also help you, but it totally depends on your comprehensive level. अगर आप इसे समझते हैं तो इस लैंग्वेज में ले। अगर आपका मदर टंग अदर लैंग्वेज है लाइक बंगाली है या तमिल है uh, या uh, उड़िया है, तो उस कंडीशन में आप उड़िया में उस ग्रामर की किताबों का चयन करें जो आप आसानी से समझ सकें। तो आज के लिए बस इतना ही। अगले वीडियो में मैं बताऊंगा ग्रामर की किताब को आप कैसे पढ़ें और कैसे ज़्यादा से ज़्यादा समझें और जल्दी ख़त्म करें और ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज बढ़ाएं। Thanks for watching this video.